नमस्कार इतनी ही सुकून और इतनी ही शान्ती अगर आपको भी महसूस करनी हो तो आजाएए सिली गुडी के उत्तोरा टाउन्चिप में जो सिली गुडी शहर और बागडोगरा एरपोर्ट के बीचो बीच हो यहाँ पर हिल्स का व्यू भी आपको देखने को मिलेगा नेचर की सुनदर्ता भी आपको देखने को मिलेगी एक तरह से बहुत ही अच्छी सोच के साथ इस पूरे टाउन्चिप को बनाया गया है बहुत ही खूपसूरती से इसको विक्सित किया गया है चाहे चिल्डर्न comparative हो या फिर सिंगालीला क्लब हो या कोर्ट रूम हो सब कुछ बहुत ही अच्छे से ध्यान में रखते हुए बढाया गया है तुरा जो टाउन्शिप है उसकी क्या खासियते हैं इस बारे में हम और जानकारी लेंगे सेल्स्टीम की मिस निकी से नमस्ते निकी जी स्वागत है आपका तो ये बताईए उत्तरः टाउन्शिप जो है किस सोच के साथ बनाया गया क्या क्या गौंसेप्ट था इसके पीछे उत्तरः का थीम्द उन लाइफस्टायल स्पोर्स न लाइफस्तायल ठीक है So we have this futsal, this is a mini, what do we say, football gaming, and we have this park for the, this is basically the kids zone, then we have this basketball, mini basketball, you can see that, and you can get the view of the sunset very properly from the deck, we have that upper deck. So normally when we are having events, we can have live music, which can be set up in that particular platform, there can be dance or live acoustic music or whatever, the customers prefer. This is a swimming pool area, we are showing the swimming pool area at this time. यह उत्तरा टाउंशिप का लाइव ओपन बार है, जहां की तस्वीरे इस वक्त आप देख सक रहे हैं. यह है किट सेरिया, यहां बच्चों के लिए कुछ गेम्स हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं, यहां बच्चे आकर के गेम का मजा ले सकते हैं. शादी समारो हो या बिजनस मीटिंग हो या किसी तरह का कॉन्फरेंस हो या फिर बर्डे पाटी हो, उसके लिए उत्तरा टाउंशिप में मौजूद है यह मैगनोलिया बैंक्वेट हॉल. तो एक तरह से यह जो उत्तरा टाउंशिप है, काफी सोच समझ कर बनाया गया कॉन्सेप्ट है. बैंक्वेट हॉल से ले करके, स्विमिंग पूल से ले करके, हर तरह की सुविधा यहां आपको मिलेगी. यहां जिम की सुविधा मिलेगी लोगों को, एक तरफ किट्स के खेलने की जगा, तो दूसरी तरफ जिम की जगा है. ऐसे में बच्चे एक तरफ गेम खेल सकते हैं, तो दूसरी तरफ अभी भावक भी जिम के दोड़ान बच्चों पर पूरी नजर रख सकते हैं. तो अब हम आगे बढ़ते हैं लॉबी एरिया की तरफ और इसके बाद आपको ले चलेंगे रेस्टरेंट एरिया में. अभी हम लोग आ गए हैं सिल्वर फायर रेस्टरेंट एरिया में. यहां की क्या खासियत है, किस तरह के भूजन यहां आपको मिलेंगे, इस बारे में ह तो दाल बुखरा वज वेरी इंपूटेंट इस एरिया में. अगर आपको फैमिली के साथ आना हो या फिर कोई बिजनेस रिलेटेड प्रोग्राम में आना हो तो फिर इस उत्तरा टाउंशिप में जरूर आईये और एक बार यहां का भी आप लुट्फ जरूर उठाईये. कैमरामेन सवीता के साथ में मधू सन्मार्द.